तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bhu chs class 11th admission 2024 के कंप्लीट प्रोसेस के बारे में fully detail में। सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं एप्लीकेशन फॉर्म आपका जो है वो कब तक यहाँ पर रिलीज किया जाएगा सीएचएस की तरफ से, और आपको जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो यहाँ पे कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है सीएचएस में एडमिशन के लिए, टोटल नंबर ऑफ Seats कितने हैं गर्ल्स और बॉयज के लिए क्लास इलेवंथ में एडमिशन के लिए, Cutoff क्या गया था प्रीवियस ईयर यानी कि 2023 में जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था क्लास इलेवंथ के लिए उसका क्या Cutoff गया था, कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन होगा सीएचएस में, ये भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। सिलेबस क्या है class 11th maths, bio, arts और कॉमर्स वाले स्ट्रीम के लिए, रिजर्वेशन क्राइटेरिया क्या है ओबीसी, एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट के लिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन का फी क्या लगने वाला है जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करोगे, साथ ही आपको कौन कौन से इंपॉर्टेंट बुक्स चाहिए होंगे अपने प्रिपरेशन के लिए। तो इन सभी टॉपिक्स को इस वीडियो में डिटेल में कवर किया जाने वाला है। तो अगर आप क्लास इलेवंथ में एडमिशन लेना चाहते हो सीएचएस में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और अगर कोई क्वेरी या फिर डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर देना। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म है ये आपका लास्ट वीक ऑफ फरवरी 2024 में रिलीज कर दिया जाएगा सीएचएस की तरफ से। उसके बाद आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है ये आपका अप्रैल 2024 में कंडक्ट करवाया जा सकता है सीएचएस की तरफ से। उसके बाद यहाँ पे आपका आंसर की मई 2024 में रिलीज किया जाएगा। आंसर की जब आपका रिलीज होगा तो उसी टाइम आपको ये आइडिया हो जाएगा कि आपको जो सिलेक्शन है सीएचएस में वो होगा या फिर नहीं होगा। फाइनली सीएचएस का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे जून 2024 में डिक्लेयर कर दिया जाएगा सीएचएस की तरफ से। उसके बाद यहाँ पे आपको काउंसलिंग के लिए सीएचएस में जाना होगा। कब जाना होगा तो जुलाई 2024 में आपको काउंसलिंग के लिए जाना होगा अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर के। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो मेनली यहाँ पे आपके दो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं। पहला है आपका डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ के बारे में आपको ध्यान रखना है कि जो कैंडिडेट का एज है वो यहाँ पे 18 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कब तक नहीं होना चाहिए तो 30 सितंबर 2024 तक आपका डेट ऑफ बर्थ 18 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 18 ईयर से ज़्यादा है तब आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। सिंपल लैंग्वेज में डेट ऑफ बर्थ को समझा जाए तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपका 30 सितंबर 2006 के बाद का होना चाहिए, पहले का नहीं होना चाहिए। अगर 30 सितंबर 2006 के पहले का डेट ऑफ बर्थ है आपका, यानी कि 30 आठ 2006 का डेट ऑफ बर्थ है, तब आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो डेट ऑफ बर्थ को कंसीडर करने के लिए आपको जो क्लास टेंथ का मार्कशीट होगा वही यहाँ पे कंसीडर किया जाएगा सीएचएस की तरफ से। सेकंड एलिजिबिलिटी आपके मार्क्स को लेकर के, तो कैंडिडेट का जो ओवरऑल मार्क्स है क्लास टेंथ में वो यहाँ पे सिक्सटी परसेंट होना चाहिए या फिर उसके बराबर का ग्रेड यहाँ पे होना चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ ही अगर आप मैथ्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो मैथ्स में आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, और अगर आप बायो स्ट्रीम के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपका क्लास टेंथ में जो साइंस सब्जेक्ट है उसमें आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। कॉमर्स स्ट्रीम वाले कैंडिडेट का मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए ओवरऑल, तब वो यहाँ पे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आर्ट्स वाले कैंडिडेट का सिर्फ पास होना जरूरी है, यहाँ पे कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं दिया गया है, बस आप क्लास टेंथ में पास आउट हो गए तब यहाँ पे आप आर्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो सीएचएस में एडमिशन के लिए। टोटल नंबर ऑफ Seats कितने हैं BHU CHS में गर्ल्स और बॉयज के लिए, तो सबसे पहले यहाँ पे सीएचबीएस मेंशन किया गया है यानी कि सेंट्रल हिंदू बॉयज स्कूल, नीचे में मेंशन किया गया सीएचजीएस यानी कि सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल। तो बॉयज का कितने Seats है मैथ स्ट्रीम के लिए क्लास इलेवंथ में, तो thirty eight plus fifty seats available है।
बायो स्ट्रीम के लिए यहाँ पे 25 Seats हैं, आर्ट्स के लिए 12 और कॉमर्स के लिए यहाँ पे 12 Seats अवेलेबल हैं बॉयज़ के लिए। गर्ल्स के बारे में बात करें तो गर्ल्स के लिए यहाँ पे मैथ्स के लिए 17 Seats अवेलेबल है, बायो के लिए यहाँ पे 16 है, आर्ट्स के लिए 40 है और कॉमर्स के लिए 25 Seats अवेलेबल है। तो इस तरीके से नंबर ऑफ Seats आप देख सकते हो कि टोटल नंबर ऑफ Seats कितने हैं CHS में एडमिशन के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपके लिए कुछ नोट मेंशन किया गया क्लास 11 वाले कैंडिडेट के लिए Seats को लेकर के, तो इसे आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो, क्योंकि वीडियो में अगर इसे समझाया जाएगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपके 100 एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चन होंगे। यहाँ पे ये क्लियरली मेंशन किया गया है कि क्लास टेंथ के स्टैंडर्ड से ही आपका क्वेश्चन जो यहाँ पे पूछा जाएगा, बट यहाँ पे कभी कभार होता है कि इलेवेंथ का भी कुछ पोर्शन कवर किया जाता है CHS की तरफ से। तो इसका आइडिया कब होगा, जब आप यहाँ पे 5 से 10 साल पहले का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को उठाओगे तो उससे आपको ये आइडिया हो जाएगा कि किन किन टॉपिक से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है प्रीवियस ईयर का, उसके बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो बनाया गया है चैनल पे, वहां से आप सर्च करके देख सकते हो। बाकी मैथ्स ग्रुप वाले के बारे में सबसे पहले बात करें तो आपके English, Hindi, physics, chemistry, maths और जनरल स्टडी से क्वेश्चन आएंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे अलग अलग सब्जेक्ट्स के, ये आपको वीडियो में आगे बताया जाएगा। उसके बाद बायो ग्रुप के बारे में बात करें तो बायो में आपके English, Hindi, physics, chemistry, bio और जनरल स्टडी से यहाँ पे क्वेश्चन आने वाले हैं। आर्ट्स वाले कैंडिडेट का यहाँ पे general, Hindi, history, geography, economics, political science, maths और जनरल स्टडी से यहाँ पे आपके क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद यहाँ पे कॉमर्स का मेंशन किया गया है, कॉमर्स का वीडियो को पॉज करके यहाँ पे पढ़ सकते हो। आपको ध्यान रखना है कि CHS की तरफ से ये क्लियरली मेंशन किया गया है, जो स्टैंडर्ड होगा क्वेश्चन का वो यहाँ पे क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग ही होगा। तो क्लास टेंथ का जो एनसीईआरटी है उसे ही आपको फॉलो करना है। बाकी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को जरूर ही देख लेना है। एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होंगे आपके 100 होंगे, एक एक मार्क्स का क्वेश्चन होगा। बट प्रीवियस ईयर यानी कि 2023 में जो एग्जामिनेशन हुआ है उसमें एक क्वेश्चन का 3 मार्क्स दिया गया है। इंग्लिश से आपके 10 क्वेश्चन आएंगे, हिंदी से 10 क्वेश्चन आएंगे, फिजिक्स से 25 क्वेश्चन आएंगे, बायो से आपके 25 क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री से आपके 25 क्वेश्चन आएंगे और जीके से आपके 5 क्वेश्चन आएंगे। ये आपका साइंस स्ट्रीम वाले कैंडिडेट के लिए बताया गया है। बाकी आप कमेंट करके जरूर बताना आर्ट्स और कॉमर्स वाले के बारे में जानना है तो मैं कमेंट सेक्शन में कमेंट पिन कर दूंगा आर्ट्स और कॉमर्स का किन सेक्शन से क्वेश्चन यहाँ पे कितने नंबर के पूछे जाएंगे। साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि जो CHS का एग्जामिनेशन होता है उसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होता, यानी कि अगर आप कोई गलत क्वेश्चन भी टिक करते हो तब यहाँ पे आपका नंबर नहीं कटने वाला है। अब हम लोग यहाँ पे बात करें Cutoff के बारे में, यानी कि 2023 में कितने नंबर पे आपके यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। सबसे पहले यहाँ पे आपका कैटेगरी मेंशन किया गया है और यहाँ पे आपका क्लास मेंशन किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैथ्स का जो मेंशन किया गया Cutoff, यहाँ पे सबसे पहले जो Cutoff है वो मेंशन किया गया है अनरिजर्व कैटेगरी का, यानी कि जनरल कैटेगरी का, जो यहाँ पे आपका 231 है। काफी सारे स्टूडेंट को ये डाउट होगा कि 100 नंबर के क्वेश्चन होते हैं तो यहाँ पे 231 कहाँ से आ गया है। तो इस बार यानी कि 2023 में जो आपका एग्जामिनेशन हुआ है तो एक क्वेश्चन सही होने पे आपको 3 मार्क्स मिले हैं। इसी तरीके से नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके 100 थे और टोटल यहाँ पे आपका 300 नंबर के यहाँ पे क्वेश्चन आपके आए थे एग्जामिनेशन में। तो उसी तरीके से यहाँ पे Cutoff तैयार किया गया है CHS की तरफ से। तो जनरल का जो Cutoff है वो यहाँ पे आपका 231 गया है, एससी का 195 है, एसटी का 126 है, ओबीसी का 225 है, ईडब्ल्यूएस का 210 है, एचयू एम्प्लॉय वार्ड का यहाँ पे 99 Cutoff यहाँ पे दिया गया है। उसी के बाद यहाँ पे आप बायो का Cutoff देख सकते हो। बायो का जो Cutoff है अनरिजर्व कैटेगरी का वो यहाँ पे 243 है, एससी का 213 है, एसटी का 159 है, ओबीसी का 237। तो इस तरीके से आप Cutoff को वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपका जो Cutoff है जनरल कैटेगरी का वो यहाँ पे 204 गया है। ये आपको फर्स्ट Cutoff बताया गया, बाकी सीट अगर खाली होता है तो यहाँ पे सेकंड Cutoff पर रिलीज किया जाता है सीएचएस की तरफ से, और यहाँ पे थर्ड Cutoff भी रिलीज किया जाता है सीएचएस की तरफ से। ये डिपेंड करता है सीट खाली होने पर और नहीं होने पर। यहाँ पे आपका कॉमर्स का Cutoff मेंशन किया गया, अनरिजर्व का 177 गया है Cutoff, एससी का 144, एसटी का 108, ओबीसी एनसीएल का 159 Cutoff गया है। तो इस तरीके से आप कॉमर्स के Cutoff को चेक कर सकते हो। उम्मीद है Cutoff को लेकर के अब आपके मन में कोई भी डाउट नहीं होगा, क्योंकि जो भी प्रीवियस ईयर का Cutoff था वो यहाँ पे आपको दिखा दिया गया है। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। बात करें यहाँ पे रिजर्वेशन क्राइटेरिया के बारे में तो 15% Seats रिजर्व आपके एससी कैटेगरी के लिए, 7.5% एसटी के लिए, 27% ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वाले कैंडिडेट के लिए और 10% Seats आपके रिजर्व है ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए यहाँ पे 10% Seats अवेलेबल हैं। तो इस तरीके से आप रिजर्वेशन क्राइटेरिया को वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो या फिर डिटेल में यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। बाकी ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हो। बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन फी या फिर एंट्रेंस टेस्ट फी यहाँ पे आपका क्या लगने वाला है, तो एससी और एसटी वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 500 लगने वाला है और जितने भी जनरल और ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं उन्हें यहाँ पे 750 पे करना होगा, जो कि आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन का फी है, एप्लीकेशन फॉर्म का फी है। पेमेंट आपको कैसे करना है, तो पेमेंट आपको ऑनलाइन मोड में पे करना है। जैसे ही सीएचएस का फॉर्म रिलीज होगा हमारे तरफ से वीडियो आपको बना करके बता दिया जाएगा। तो चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना। अब यहाँ पे हम लोग बात करें इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में, तो जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उन सभी बुक्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसे चेकआउट करके देख सकते हो। अगर आपको सही लगता है तब आप उसे परचेस कर सकते हो। बाकी अगर आप अपने एनसीईआरटी को ही सही से फॉलो करोगे तो आपका एग्जामिनेशन यहाँ पे क्रैक हो जाएगा। बट आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को जरूर से जरूर देख लेना है और अगर आप बुक परचेस कर सकते हो, आपको सही लगता है तो बुक को परचेस कर सकते हो। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना। अगर आप bhu chs admission 2024 की कंप्लीट प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हो तो लेफ्ट वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हो और आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म कब तक आएगा इसके बारे में जानना चाहते हो तो लेफ्ट वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हो।